kaladisha ज्ञान कला में आपका स्वागत है। हम ज्ञान कला में विभिन्न पुस्तकों को पढ़ते हैं, कहानियों को सुनते हैं, जिससे हमें अच्छी शिक्षा मिले, बहुमूल्य ज्ञान मिले। मन विजय करें में प्रस्तुत है अविद्या का अंधकार, ज्ञान की रोशनी, DHAMMAPADA. वर्ग एक से सात, गाथा और कथा में Yamakvarg से पहली कहानी। मन से बड़ा कुछ नहीं, चक्षुपाल की कथा। संस्कारक Hrishikesh Sharan. कथा के पहले एक श्लोक होता है जिसे गाथा कहा जाता है। तो इस कहानी की या इस कथा की गाथा सुना रहा हूँ।
मनोपुब्बंगमा धम्मा मनोसेट्ठा मनोमया मनसा चेपदुद्धेन भासति वा करोति वा ततो न दुक्खमन्वेति चक्कं ववहतो पदम्।
इस श्लोक का अर्थ यह है कि मन सभी प्रवृत्तियों का प्रधान है। सभी धर्म अच्छा या बुरा मन से ही उत्पन्न होते हैं। यदि कोई दूषित मन से कोई कर्म करता है तो उसका परिणाम दुख होता है। दुख उसका अनुसरण उसी प्रकार करता है जिस प्रकार बैलगाड़ी का पहिया खुर के निशान का पीछा करता रहता है। स्थान जेतवन श्रावस्ती। यह गाथा BUDDha ने श्रावस्ती के जेतवन विहार में चक्षुपाल नामक एक नेत्रहीन भिक्षु के संदर्भ में कही थी। एक दिन भिक्षु चक्षुपाल जेतवन विहार में BUDDha को श्रद्धा सुमन अर्पित करने आया। रात्रि में वह ध्यान साधना में लीन टहलता रहा। उसके पैरों के नीचे कई कीड़े मकोड़े दबकर मर गए। सुबह कुछ अन्य भिक्षुगण वहां आए और उन्होंने उन कीड़े मकोड़ों को मरा हुआ पाया। उन्होंने तुरंत BUDDha को सूचित किया कि किस प्रकार चक्षुपाल ने रात्रि की बेला में पाप कर्म किया था। BUDDha ने उन भिक्षुओं से पूछा, क्या उन्होंने चक्षुपाल को उन कीड़ों को मारते हुए देखा था? जब उन्होंने नकारात्मक उत्तर दिया, तब BUDDha ने उनसे कहा कि जैसे उन्होंने चक्षुपाल को उन कीड़ों को मारते हुए नहीं देखा था, वैसे ही चक्षुपाल ने भी उन जीवित कीड़ों को नहीं देखा था। इसके अतिरिक्त चक्षुपाल ने अरहत्व प्राप्त कर लिया है, अतः उसके मन में हिंसा का भाव पैदा हो ही नहीं सकता।
इस प्रकार वह निर्दोष है। भिक्षुओं द्वारा ये पूछे जाने पर कि अर्हत होने के बावजूद चक्षुपाल अंधा क्यों था, BUDDha ने ये कथा सुनाई। अपने एक पूर्व जन्म में चक्षुपाल आंखों का चिकित्सक था। एक बार उसने जानबूझकर एक महिला रोगी को अंधा कर दिया था। उस महिला ने वचन दिया था कि अगर उसकी आंखें ठीक हो जाएंगी तो वह अपने बच्चों के साथ उसकी दासी हो जाएगी और जीवन पर्यंत उसकी गुलामी करेगी। उसकी आंखों का इलाज चलता रहा और वह आंखें पूर्णतः ठीक भी हो गई, पर इस भय से कि उसे जीवन पर्यंत गुलामी करनी होगी, उसने चिकित्सक से झूठ बोल दिया था कि उसकी आंखें ठीक नहीं हो रही। चिकित्सक को मालूम था कि वह झूठ बोल रही थी, अतः उसने एक ऐसी दवा दे दी जिससे उस स्त्री की आंखों की रोशनी चली गई और वह पूर्णतः अंधी हो गई। अपने इस कुकर्म के कारण चक्षुपाल कई जन्मों में एक अंधे व्यक्ति के रूप में पैदा हुआ था। टिप्पणी या बोध इस कथा से हमें क्या मिलता है? हमारे सभी अनुभवों का सृजन विचार से होता है। अगर हम बुरे विचार से बोलते हैं या कोई कार्य करते हैं तो उनसे कष्टदायक परिणाम प्राप्त होता है। हम जहाँ कहीं जाते हैं, बुरे विचारों के कारण बुरे परिणाम ही पाते हैं। हम अपने दुखों से तब तक मुक्त नहीं हो सकते जब तक हम अपने बुरे विचारों से ग्रस्त हैं। यही है इस कहानी मन से बड़ा कुछ नहीं का बोध। बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नई कथा से। आपसे निवेदन है कि आप subscribe अवश्य करें। subscribe बटन को दबाइए, कि बेल आइकन जरूर दबाएं और हर गाथा की सूचना पहले ही पाइए ताकि आप हर गाथा को लगातार देख सकें। बहुत बहुत धन्यवाद। subscribe करना ना भूलें।